शक्तियाँ आ गई।
ओम शांति। आज नवरात्र का पांचवा दिन है और भारत भर में स्कंद माता का पूजन हो रहा है। स्कंद माता जिसकी गोद में बालक स्कंद दिखाया हुआ है, इसीलिए उन्हें स्कंद माता कहा गया है। नारी का ये स्वरूप जब वो जन्म देती है एक बालक को, तो कहा जाता है एक बालक के जन्म के साथ नारी का भी एक नया जन्म होता है, जहां उसके अंदर संपूर्ण परिवर्तन आता है। ममता जागृत होने लगती है, वात्सल्य भाव जागृत होता है और स्नेह की शक्ति के आधार से वो अपने बच्चों को सुसंस्कारित करने लगती है। एक नारी जब माँ के रूप में परिवर्तित हो जाती है, अर्थात वही स्कंद माता है जिसकी पूजा लोग नवरात्र में करते हैं। कहा जाता है कि माँ स्कंद की पूजा करने से परिवार के अंदर आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो इसीलिए ये स्वरूप भी नारी का इतना सम्माननीय पूजनीय है, क्योंकि जब वो परिवार की वृद्धि करती है और अपने बच्चे को स्नेह की पालना देते हुए न्यारी और प्यारी होकर के उनके अंदर श्रेष्ठ संस्कारों का सिंचन करती है, तो वो श्रेष्ठ संस्कारों का सिंचन करने के लिए धैर्यता चाहिए, वो वात्सल्य चाहिए और साथ ही साथ हर रीति से बच्चों को एक माँ के प्यार की आंचल की उसको सुरक्षा मिलती है।
परंतु आज की दुनिया में देखा जाता है कि जहां नारियां भाग रही है जीवन के अंदर आगे बढ़ने के हिसाब से या पैसे कमाने के लिए, तो कहीं न कहीं उसका वात्सल्य भाव छूटता जा रहा है। और वो वात्सल्य की कमी होने के कारण जिस तरह का संस्कार बच्चों के अंदर आना चाहिए वो संस्कार दे नहीं पा रही है। और इसीलिए वो परिवार का सृजन तो कर लेती है, लेकिन स्नेह और संस्कारों की पालना न होने कारण वही बच्चे उस माता-पिता का नाम बदनाम करने में भी देर नहीं करते। तब कहीं उसको एहसास होता है कि आज इस बच्चे को जो संस्कार देना चाहिए था मुझे, वो मैंने नहीं दिया। उस समय शायद बहुत देर हो चुकी होती है। आज हम देखते हैं बच्चों को जब अच्छे संस्कार नहीं मिलते हैं तो किस प्रकार कई बुरी आदतों में फंस जाते हैं, बुरी आदतों के शिकार हो जाते हैं। और फिर उसके बाद कितना भी उन बच्चों को वापस लाने का प्रयत्न करें तो भी वो बच्चे उस बुरी आदतों से वापस नहीं आते। नवरात्र का ये पांचवा दिन हमें बहुत बड़ा संदेश दे रहा है कि अपने बच्चों की जिम्मेवारी, उसको संस्कार देने की जिम्मेवारी, उसकी स्नेह से पालना देने की जिम्मेवारी को निभाना है, ताकि एक बहुत सुंदर सृष्टि का निर्माण कर सको।